नमश्कार, स्वागत है आप सब का आपके अपनी मसारा कीचियन में हाँ, तो आज हम बना रहे हैं सामभर सामभर साउथ इंडियन की जो दाल होती है वो थोड़ी सी अलग होती है नॉमल दाल से तो अक्सर हम सामभर तो बनाते हैं लेकिन आज मैं बहुत ही क्विक बनाने वाली हूँ जो हम रोज में अक्सर बनाते रहे हैं या वीकली जो बनाते हैं हमें बहुत तफ नहीं लगना चाहिए कि सामभर बनाना है तो बहुत ज़्यादा टेंशन है बहुत सारी चीजें कठी करने ऐसा कुछ भी नहीं है आप अराम से बनाईए लेकिन सामभर की जो में खास चीज होती है वो दाल से क्यों अलग होती है वो है में चीज उसका मसाला तो सामभर का मसाला अगर आपके पास ड्राय तैयार है आप मार्किट का यूज कर रहे है तो चले आपको पसंद है शायद पर मैं तो घर में बनाती हूँ इसकी रेसिपी पने डाल रखी है आप उसे जरूर चेक कीजिए अगर एक बार आपने बना के रख दिया आभी तो मेरे पास बहुत थोड़ा सा ही बचा है सबसे पहले ले लिया हमने एक प्रेशर कुकर और उसमें डालेंगे करीब दो चमच ओय तो मैं सारी चीजे कुकर में ही बनाओंगी थोड़ा सा मैंने ओयल जाल दिया है एक तड़का छोटा सा बस बाद में लगाएंगे तो मैंने दाल इतना बड़ा कटोरा मेरे पास है करीब 7-8 जनों के लिए मैं बना रही हूँ तो ये मैंने बिगो के रखे रखे दाल और बहुत अच्छे से पानी में धो के रख दिया है करीब एक गंटा पहले मैंने इस तूर दाल को बिगा दिया था इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चमच करीब राई आधा चमच जीरा अब हम डालेंगे एक प्याज अगर आप सामबर में प्याज खाना चाते हैं तो डाले वरना ना डाले एक प्याज को मैंने लंबा कात लिया प्याजटो भी बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, अब हुम डालेंगे दो टमाटर जिने मैंने बारीच ताहिया है, अध्रत करीब देख से 2 इंच का टुकड़ा मैंने ग्रेट कर दिया है, एक से 2 हरी मिर्च जितना पसंद करते हैं, इसमें डालते हैं हम डाल के लिए अध्याज़ी पाउडर, स्वाद जालेंगे हम नमा, खोरी ती डाल जाल गाए हम लाइने पाउड़ी पाउडर, क्योंकि हमें बाद में तरका भी बाना है, मेरे पास आज हीन गुटली वाली की, तो मैंने इसे पानी में दिगो के रखा था, आब मैंने दो के रखा था, द कर दिया है, यह ड्रम स्टिक्स हैं, जिसे हम सहजन की पली भी कहते हैं, यह मेरे पास पतली भी थी, यह भी एक कारण था, और हमारे आंख ज़्यादा गली हुई भी नहीं खाते हैं, तो मैं इसे अलग से बॉयल कर दिया है, इसको मैं बाद मैं आग करोंगे, अब मैं डालू दाल देंगे इसमें, इस डाल को थोड़ा सा चला लेते हैं, मैंने इसका जो लंबा मैथर्ड होता है, सांबर बनाने का, वो भी डाला हुआ है वीडियो, उसी समय ताजा मसाला पीछना, दाल को अलग से बोयल करना, फिर तड़के में डालना, वो सारा भी है, वो भी आप सकते हैं, लेकिन जब कभी हमारे पास टाइम जादा नहीं होता, तीस त्यार होता है, घर में मैमान आने वाले है, हमें टेस्टी तो चाहिए सांबर, लेकिन हम बनाए इस तरीके से, जो जल्दी बन जाए और टेस्टी भी बने, बस 2-3 मिट हो गए, में को भूनते हुए, अब हम डालेंगे पानी, इसमें काफी अच्छी कॉंटिटी में आप पानी डाल दी, मैं थोड़ा सा नमक और डाल देती हूँ, मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा है, अब हम इसे विसिल लगा दो, मैं इसे 2 विसिल लगाने के बाद, 10 मिट इसे स्लो गैस पर पकाऊंगी, सब कुछ बहुती बढ़िया तेयार हो जाएगा, दो से 3 विसिल लग गई है, अब इसे 5-7 मिट के लिए मैं स्लो गैस पर दूसरे गैस पर रख रहे हूँ, तब तक मैं बना लेकि उसका पटा-पट से तड़का, अब हम बनाएंगे तड़का, आप कहेंगे आप तो बना रहे हैं, लेकिन क्या है कि मैं इसी में सर्फ कर लूँगी, हमारा टाइम बचेगा, काम बचेगा और दाल है, हमारी बहुत सारी सामबर, तो बहुत ही जल्दी हो जाएगा, इसी में इसलिए बना रहे हूँ, तो अब हम सबसे पहले लेंगे इसमें, 2 टेबल स्पून क इसमें डालेंगे हम वापस थोड़ी सी राई, कड़ी पता, सूखी लाल मेर्च, थोड़ी सी मैंने बाड़ी खरी मेर्च कटी देंगी, अब क्योंकि सहजन की फली मैंने दाल में नहीं डाल लिया तो मैं इसमें डाल जेती हूँ, यहाँ पर डाली मस्कोरा का सांबर मसाला थोड़ी चाचीरी लाल हिस पाउडर, गैस की फ्लेम चलो करके यहाँ डाली मैं इम्ली ता पाणी है, मैं डाल देंगी थोड़ा सा अपूर, आप इसे अच्छे से उबलने दीजी, गैस की फ्लेम सलो कर देती हूँ, इसे दीरे दीरे पका देती हूँ, कुकर का प्रेशर जो है, रिलीज हो गया है, इसे हम देख लेते हैं, हाँ, सबजियां हमारी साबुत है, डाल हमारी सॉफ्ट हो चुकी है, इसकी कंसिस्टेंसी भी प्रॉपर है, क्योंकि हमें जब इडली के लिए या सांबर बड़े के लिए चाहिए होती है, तो बहुत जादा गाड़ी डाल नहीं चाहिए होती है, तो अब हम इस तड़के में इस दाल को ही पलट लेते हैं, हमने दाल को सांबर को इसी में ही पलट दिया है, ये देखिए, अब हमारी कम महनत में ये सांबर बनकर तयार हो गई है, अब इसे एक उबाला और साथ में दे देते हैं, लेजिए सांबर हम बिल्कुल जो मुझे परफेक्ट है, जो मुझे चाहिए थी वही है, तो अब बिल्कुल ही त्यार है, इसका गैस बंद कर देते हैं, और बस आपको कैसी लगेए, आप जिरूर बताएए, और इस तरीके से सरल रसिपी सांबर की आपको नहीं मिलेगी, आप घर में इत्ते सार जने जब आ रहे हों, तो इस तरीके से सांबर बनाएगे, तो बिल्कुल नहीं थकेंगे, आपको भी नहीं लगेगा कि दाल बनाएगे, तो बहुत ही बड़िया लगेगा ये वीडियो आपको, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, जादा स्जादा शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें